नमस्कार, मैं हूं प्रवीण, आप देख रहे हैं Indiatime24news। आज Independence Day है, एक ऐसा दिन जिसे पूरे हिंदुस्तान में राष्ट्रीय त्योहार के रूप में मनाया जाता है। एक ऐसा दिन जब भारत को ब्रिटिश शासनकाल से आज़ादी मिली थी और एक ऐसा दिन जब देश के प्रधानमंत्री लाल किले की प्राचीर से देश को संबोधित करते हैं। आज हम सब के लिए बहुत बड़ा दिन है, तो आइए Indiatime24news के साथ देखते हैं देश की आज़ादी की कहानी। 15 अगस्त 1947 को देश के पहले प्रधानमंत्री jawaharlalnehru ने लाल किले के लाहौरी गेट पर तिरंगा लहराया था। देश की आज़ादी के लिए हजारों क्रांतिकारियों ने अपना बलिदान दिया। देश उनकी शहादत को सलाम करता है। स्वतंत्रता के बाद ब्रिटिश भारत को धार्मिक आधार पर विभाजित कर दिया गया, जिसमें भारत और पाकिस्तान का उदय हुआ। विभाजन के बाद दोनों देशों में हिंसक दंगे भड़क गए और सांप्रदायिक हिंसा की अनेक घटनाएं हुई। विभाजन के कारण मनुष्य जाति के इतिहास में इतनी बड़ी संख्या में लोगों का विस्थापन कभी नहीं हुआ था। आपको जानकर हैरानी होगी कि आज़ादी के बाद लाखों हिंदू, मुस्लिम, सिख और शरणार्थियों ने नई सीमाओं को पैदल चलकर पार किया था। पंजाब जहां सीमाओं ने सिख क्षेत्रों को दो हिस्सों में विभाजित किया, वहां बड़े पैमाने पर रक्तपात हुआ। बंगाल व बिहार में भी हिंसा भड़क गई, पर mahatmagandhi की उपस्थिति ने सांप्रदायिक हिंसा को कम कर दिया। सीमाओं के दोनों ओर 2,50,000 से 1 लाख लोग हिंसा में मारे गए। पूरा देश स्वतंत्रता दिवस मना रहा था। gandhiji नरसंहार को रोकने की कोशिश में कलकत्ता में रुक गए, पर 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान का स्वतंत्रता दिवस घोषित हुआ और पाकिस्तान नामक देश अस्तित्व में आया। मोहम्मद जिन्ना ने कराची में पहले गवर्नर जनरल के रूप में शपथ ली। भारत की संविधान सभा ने 14 अगस्त को 11 बजे अपने पांचवें सत्र की बैठक की और इस बैठक की अध्यक्षता राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद ने की और इस सत्र में पंडित jawaharlalnehru ने भारत की आज़ादी की घोषणा करते हुए एक शानदार भाषण दिया। सभा के सदस्यों ने औपचारिक रूप से देश की सेवा करने की शपथ ली। महिलाओं के एक समूह ने भारत की महिलाओं का प्रतिनिधित्व किया और औपचारिक रूप से विधानसभा को राष्ट्रीय ध्वज भेंट किया। आधिकारिक समारोह नई दिल्ली में हुआ, जिसके बाद भारत एक स्वतंत्र देश बन गया। nehru ने प्रथम प्रधानमंत्री के रूप में पद ग्रहण किया और वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन ने पहले गवर्नर जनरल के रूप में अपना पदभार संभाला। mahatmagandhi के नाम के साथ लोगों ने इस अवसर को मनाया। गांधी ने हालांकि खुद आधिकारिक घटनाओं में कोई हिस्सा नहीं लिया, इसके बजाय उन्होंने हिंदू और मुसलमान के बीच शांति को प्रोत्साहित करने के लिए कलकत्ता में एक भीड़ से बात की। इस दौरान ये 24 घंटे उपवास पर रहे। 200 वर्ष ब्रिटिश कंपनी का गुलाम रहा भारत आज़ाद हो गया था।
लेकिन राष्ट्रीय सुरक्षा का खतरा हिंदुस्तान पर अभी भी मंडरा रहा था। आज़ादी के तीन साल बाद नागा नेशनल काउंसिल ने उत्तर पूर्व भारत में स्वतंत्रता दिवस के बहिष्कार का आह्वान किया। इस क्षेत्र में अलगाववादी विरोध प्रदर्शन 1980 के दशक में तेज हो गए और उल्फा व बोडोलैंड के National Democratic Front of Bodoland की ओर से आतंकवादी हमलों व बहिष्कारों की खबरें आती रहीं। 1980 के दशक से जम्मू kashmir में उग्रवाद में वृद्धि के साथ अलगाववादी प्रदर्शनकारियों ने बंद करके काले झंडे दिखाकर और ध्वज जलाकर वहां स्वतंत्रता दिवस का बहिष्कार किया। इसी के साथ लश्कर ए तैयबा, हिजबुल मुजाहिदीन और जैश ए मोहम्मद जैसे आतंकवादी संगठनों द्वारा भारत को धमकियां भी दी जाने लगी और स्वतंत्रता दिवस के आसपास हमले किए गए। उत्सव के बहिष्कार की विद्रोही माओवादी संगठनों द्वारा वकालत की गई। विशेष रूप से आतंकवादियों की ओर से आतंकवादी हमलों की आशंका में सुरक्षा उपायों को विशेषकर दिल्ली, मुंबई व जम्मू kashmir के संकटग्रस्त राज्यों के प्रमुख शहरों में कड़ा कर दिया गया। हवाई हमलों से बचने के लिए लाल किले के आसपास के इलाकों को नो फ्लाई जोन घोषित कर दिया गया और अतिरिक्त पुलिस बलों को अन्य शहरों में भी तैनात कर दिया गया।
तो ये थी भारत की आज़ादी की कहानी। फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त, आपसे फिर मुलाकात होगी कुछ नई खबरों के साथ, कुछ नए विषयों पर। देखते रहिए Indiatime24news। नमस्कार।